हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं शिवम कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल GS की खान। तो GS की खान बनाएगी आपको gs में पहलवान। दोस्तों, आज की इस क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं polity के कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। तो ये हमारा PART-1 है और ऐसे ही PART-1, 2, 3, 4 जितने भी पार्ट हमें लगेंगे आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो रहे हैं, हम लेकर के आते रहेंगे। शर्त क्या रहेगी, क्लास को भाई सपोर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो क्लास आपकी है, हम आपके हैं, सब कुछ आपका है, बस आपको क्लास को अपने सपोर्ट करना है। चलिए फ्रेंड, शुरू करते हैं आज की क्लास को और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। अगर आपको क्लास आपकी अच्छी लगे, पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, बट इससे पहले अपने क्लास को आप सब लोग मिल करके शेयर कर दीजिए, ठीक है। तहलका मचा देंगे, आग लगा देंगे। चलिए तो शुरू करते हैं आज की क्लास को और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। आपका पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का प्रारूप किसने तैयार किया था? आसान क्वेश्चन के साथ क्लास की शुरुआत कर रहे हैं। तो भारतीय संविधान का प्रारूप किसने तैयार किया था, फटाफट से बताइए। Very good, option number C जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है, सर बी एन राव ने। ओके, चलिए अगला प्रश्न दिया गया, राष्ट्रपति का मासिक वेतन कितने रुपए है? साथियों बताइए, राष्ट्रपति का मासिक वेतन कितना होता है? महीना में राष्ट्रपति को वेतन कितना दिया जाता है? फटाफट से कमेंट करते रहिए। बहुत सही आंसर, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। मेरे प्यारे दोस्तों, आपका अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय एकता की अध्यक्षता कौन करता है? बताइए, राष्ट्रीय एकता परिषद होना चाहिए। राष्ट्रीय एकता परिषद की अध्यक्षता कौन करता है? फटाफट से कमेंट करिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, प्रधानमंत्री, प्राइम मिनिस्टर हमारे राष्ट्रीय एकता परिषद की अध्यक्षता करते हैं, याद रखना है। क्लियर? चलिए अगला प्रश्न दिया गया है, भारत के संविधान में मौलिक अधिकार और न्यायिक समीक्षा के प्रावधान किस देश के संविधान से लिए गए हैं? तो संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से, फ्रांस के संविधान से, जर्मनी के संविधान से या जापान के संविधान से? बताइए। तो भारत के संविधान में मौलिक अधिकार और न्यायिक समीक्षा के प्रावधान जो है कहाँ से लिए गए हैं? तो ये संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिए गए हैं, जिनका भी आंसर ऑप्शन ए आ रहा है। वेरी गुड। चलिए दोस्तों देखते हैं आपके लिए इस क्लास का अगला प्रश्न। अब आपके लिए अगला प्रश्न फिर से आ गया है कि संविधान के किस संशोधन द्वारा गोवा, दमन तथा भारत को तथा भारत को तो तथा भारत को अंग बना लिया गया। क्वेश्चन फिर से पढ़ लीजिए कि भारत के किस संविधान संशोधन द्वारा गोवा, दमन तथा यहाँ पे द्वीप होना चाहिए, तथा द्वीप को भारत का अंग बना लिया गया था, बताइए। तो याद रखना है ये उन्नीस सौ बासठ में बारहवें संविधान संशोधन के तहत गोवा, दमन तथा द्वीप को भारत का अंग बनाया गया था, याद रखना है। चलिए अगला प्रश्न है, भारत में पंचायत राज अधिनियम कब लागू हुआ? तो 20 मई 1990 को, 2 अप्रैल 1991 को, 24 अप्रैल 1993 को या 10 जून 1995 को, बताइए।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को। ओके, 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को भारत में पंचायती राज अधिनियम लागू हुआ था। ओके, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न दिया गया, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का विचार किस देश के संविधान से लिया गया है? तो अमेरिका के संविधान से, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, जर्मनी के संविधान से या रूस के संविधान से? बताइए। तो भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का जो विचार है ये रूस के संविधान से लिया गया है, याद रखिएगा। क्लियर, रूस के संविधान से। चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, आपका अगला प्रश्न आपके लिए आ गया है कि लोकसभा में राज्यवार सीटों का आवंटन 1971 से आधारित है, यह निर्धारण किस वर्ष तक यथावत रहेगा? बताइए। तो भारत जो लोकसभा में राज्यवार सीटों का आवंटन है ये 1971 में निर्धारित किया गया था, ठीक है, यानी कि 1971 की जनगणना के आधार पर इसको जो है डिसाइड किया गया था। अब ये निर्धारण किस वर्ष तक रहेगा ये आपको बताना है। ये क्वेश्चन polity में अभी तक शायद ही आपको किसी ने पढ़ाया हो, हम पढ़ाएंगे आपको, हम पढ़ाएंगे आपको। चलिए, तो ये जो आवंटन है याद रखिएगा, ये जो निर्धारण है ये 2026 तक रहेगा। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न है, भारत की संप्रभुता, ठीक है, भारत की संप्रभुता, संप्रभुता, एकता तथा अखंडता को अक्षुण्ण बनाए रखने तथा उसकी रक्षा करने का महा, रक्षा करने का प्रावधान का उल्लेख कहाँ किया गया है? बताइए कि भारत के संप्रभुता, एकता, अखंडता को जो है अक्षुण्ण, यानी अक्षुण्ण बनाए रखने का जो प्रावधान है इसका उल्लेख कहाँ किया गया है? तो संविधान की प्रस्तावना में उसका उल्लेख किया गया साथियों, कहाँ पर? संविधान की प्रस्तावना में। चलिए अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा सिखों द्वारा कृपाण धारण करना धार्मिक स्वतंत्रता का अंग माना जाता है? बताइए कि संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा, क्वेश्चन फिर से पढ़ रहे हैं, सिखों द्वारा कृपाण धारण करना धार्मिक स्वतंत्रता का अंग माना जाता है, बताइए। तो ये माना जाता है संविधान के अनुच्छेद 25 के तहत। ओके, संविधान के अनुच्छेद 25 के तहत, ठीक है, आग लगा देंगे, गर्दा मचा देंगे, क्लास को शेयर करते रहिए। चलिए फटाफट से अगला प्रश्न दिया गया है, <clears throat> संविधान का अनुच्छेद दो सौ उनचास किसकी शक्तियों से संबंधित है? बताइए किसकी शक्तियों से संबंधित है? ऑप्शंस आपके सामने, चलिए छोड़िए मैं बोलता रहूंगा कि संविधान का अनुच्छेद दो सौ उनचास किसकी शक्तियों से संबंधित है, ऑप्शंस आपके सामने बताइए। तो ये संबंधित है हमारा राज्यसभा की शक्तियों से। साथियों किससे? राज्यसभा की शक्तियों से। क्लियर, ऑप्शन नंबर हमारा डी, जिनका भी आंसर आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए अगला प्रश्न है आपके सामने, केंद्र एवं भारत के राज्य के बीच शक्तियों के वितरण संबंधी तीन सूचियों के नाम बताइए। बहुत आसान प्रश्न है। तो केंद्र और भारत के राज्य के बीच जो शक्तियों के वितरण संबंधित तीन सूचियां थी ये कौन कौन सी हैं? संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। क्लियर, जिनका भी आंसर ऑप्शन सी आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है, किस संवैधानिक पदधारक को जो कि संसद का सदस्य नहीं है संसद के समक्ष अपना दृष्टिकोण प्रस्तुत करने के लिए बुलाया जा सकता है? देखते हैं, देखिए ऐसे क्वेश्चन पढ़िए, ठीक है, वो क्वेश्चन ना polity की मत पढ़िए कि जो है संविधान कब लागू हुआ, संविधान किसने लिखा, ठीक है, संविधान को लिखने में कितना वर्ष लगा, ये क्वेश्चन ना पढ़िए, आएंगे ही नहीं। मैं लिख के देता हूँ नहीं आएंगे, लो कहीं पे लिखवा लो, नहीं आएंगे क्वेश्चन, देख लेना कहीं पूछ ले कि संविधान किसने लिखा। ये पढ़िए कि जो संसद का सदस्य नहीं है लेकिन फिर भी उसको अपना दृष्टिकोण प्रस्तुत करने के लिए बुलाया जा सकता है, ये कौन होता है बताइए? ये होता है महान्यायवादी। ओके, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, भारत में नगर पालिकाओं का जनक किसे कहा जाता है? बताइए, बताइए, ऐसे क्वेश्चन पढ़िए, नगर पालिकाओं का जनक किसको बोलते हैं? तो नगर पालिका का जनक किसको बोलते हैं? ये लॉर्ड रिपन को कहा जाता है। समझ में आया? लॉर्ड रिपन को बोलते हैं। चलिए, क्लास अच्छी लग रही हो क्लास को शेयर करते रहिए, पूरे जोश के साथ पढ़िए, कम पढ़िए, जितना पढ़िए उतना याद रखिए, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति की मृत्यु के बाद उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का पद कब तक संभाल सकता है? क्वेश्चन आसान है, अच्छा क्वेश्चन है, बताइए। देखिए अधिक से अधिक छह माह तक उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का पद संभाल सकता है, बस। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न है, संस-, भारतीय संसद की आकलन समिति का गठन होता है, तो आकलन समिति का जो गठन होता है ये किन सदस्यों के द्वारा होता है बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा डी, केवल लोकसभा के सदस्यों से। ओके, तो केवल लोकसभा के सदस्यों से होता है। चलिए अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अनुसूचित जनजाति को परिभाषित करता है? बताइए। तो अनुच्छेद तीन सौ छाछठ, अनुच्छेद तीन सौ तिरसठ, अनुच्छेद तीन सौ अस्सी या अनुच्छेद तीन सौ साठ, बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद तीन सौ छाछठ। तो भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अनुसूचित जनजाति को परिभाषित करता है, अनुसूचित जनजाति को? तो तीन सौ छाछठ। चलिए अगला प्रश्न है, भारत में सार्वभौम वयस्क मताधिकार किसके द्वारा प्रदान किया गया है? देखिए मताधिकार कब मिल जाता है? अठारह वर्ष की आयु में, पता ही आपको है ना। किसके द्वारा प्रदान किया गया ये अधिकार, ये बताइए हमको। तो ये प्रदान किया गया है भारत के संविधान द्वारा, ठीक है, किसी राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति ने नहीं दिया है, ये हमारे संविधान ने हमको अधिकार दिया हुआ है। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न है, भारतीय लोक सेवक को संविधान का कौन सा अनुच्छेद सुरक्षा प्रदान करता है? तो अनुच्छेद तीन सौ नौ, अनुच्छेद तीन सौ ग्यारह, अनुच्छेद तीन सौ पंद्रह या अनुच्छेद तीन सौ बारह। बताइए कि भारतीय लोक सेवक को संविधान का कौन सा अनुच्छेद सुरक्षा प्रदान करता है?
चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद तीन, सॉरी अनुच्छेद जो है 311, ऑप्शन बी हो जाएगा। ये ऑप्शन बी जिनका भी आंसर आया हुआ ये सही आंसर है। चलिए अगला प्रश्न है, चुनाव के दौरान सभी चुनाव प्रचार कब रोक दिए जाते हैं? देखिए चुनाव पे क्या लगता है, आचार संहिता होता है, ठीक है। अब चुनाव होने के कितनी देर पहले जो चुनाव प्रचार होते हैं रोक दिया जाता है? आपके ऑप्शंस आपके सामने हैं, बताइए। इस क्वेश्चन में जिनका भी आंसर ऑप्शन डी आ रहा है, वास्तविक मतदान के 48 घंटे, ठीक है, तो 48 घंटे के दौरान उसके पहले सभी जो प्रचार प्रसार है इनको रोक दिया जाता है। अगला प्रश्न दिया गया है, भारतीय संविधान में, क्वेश्चन हटा दीजिए इसको, पूरा क्वेश्चन ही। अगला प्रश्न है कि भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद मंत्रियों और महान्यायवादियों को किसी भी सदन में बोलने या कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार प्रदान करता है? आपके ऑप्शन अनुच्छेद इक्यानवे, अनुच्छेद अस्सी, अनुच्छेद अट्ठासी, अनुच्छेद छप्पन। कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद अट्ठासी। तो अनुच्छेद अट्ठासी ऐसा अनुच्छेद है जो कि मंत्रियों और महान्यायवादियों को किसी भी सदन में बोलने या कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार प्रदान करता है, ये आप याद रखेंगे। ओके, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है साथियों। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का सबसे बड़ा एकांकी यानी कि सोर्स क्या है, बताइए। आपके ऑप्शंस हैं, चलिए ऑप्शंस पढ़ लीजिए। तो भारतीय संविधान का सबसे बड़ा एकांकी स्रोत क्या है? तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, ठीक है, भारतीय जो है सरकार अधिनियम 1935। क्लियर, ऑप्शन बी जिनका भी आंसर आ रहा है, वेरी गुड। चलिए अब अगला प्रश्न आपके सामने क्या आ गया है कि व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार को सुनिश्चित करने के लिए नागरिक किस अधिकारी के पास जा सकता है? सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय, अटॉर्नी जनरल या ए और बी दोनों? इस क्वेश्चन का right answer option number B हो जाएगा, ए और बी दोनों। क्लियर, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, ध्वज की लंबाई एवं चौड़ाई का अनुपात क्या है? बहुत आसान प्रश्न है, लेकिन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, इसीलिए मैंने इसको रखा हुआ है। बताइए। तो यह तीन अनुपात दो, लंबाई तीन और चौड़ाई दो। क्लियर, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर डी आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए अगला प्रश्न, संपत्ति का अधिकार अब किस प्रकार का अधिकार है, बताइए।
चलिए, संपत्ति का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? तो ये जो है विधिक अधिकार है। क्लियर? ऑप्शन नंबर ए जिनका भी आंसर आ रहा है, वेरी गुड। चलिए अगला प्रश्न है, किस प्रधानमंत्री के शासनकाल में संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार की सूची से निकाला गया? बताइए, संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार की सूची से में से किस प्रधानमंत्री के शासनकाल में निकाला गया था साथियों, बताइए। इस क्वेश्चन में जिनका भी आंसर आ रहा है ऑप्शन डी, मोरारजी देसाई के शासनकाल में, बिल्कुल सही आंसर है। ओके फ्रेंड्स, मोरारजी देसाई के शासनकाल में। क्लियर? चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा नगर पालिकाओं को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है? तो चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा, छत्तीसवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा, चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा या तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा, बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आप चुने हैं ऑप्शन सी, चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा, बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर? चलिए अब अगला प्रश्न दिया गया है कि संविधान संशोधन के विधेयक को सर्वप्रथम कहाँ प्रस्तुत किया जा सकता है? तो किसी भी सदन में, राज्यसभा में, लोकसभा में या इनमें से कोई नहीं। बताइए साथियों कि संविधान संशोधन के विधेयक को सबसे पहले कहाँ प्रस्तुत किया जा सकता है? तो इसको किसी भी सदन में प्रस्तुत कर सकते हैं। ओके, जिनका भी answer friends option number A आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए लगे रहिए, लगे रहिए, डटे रहिए, वर्दी आपकी है। चलिए अगला प्रश्न है, भारत का संविधान दिवस डैश को मनाया जाता है। संविधान दिवस कब मनाते हैं बताइए? 26 नवंबर को। Okay, twenty six of November. Clear? चलिए अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्रियों में से कौन सा भारत की आज़ादी के समय आज़ादी के बाद पैदा हुआ था? बताइए। Doctor Manmohan Singh, Atal Bihari Vajpayee, H D Deve Gowda या नरेंद्र मोदी? इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा option number D, Narendra Modi. Clear? जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर डी आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फटाफट से अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि संविधान के अनुसार किस अनुच्छेद के तहत जीवन की सुरक्षा व्यक्ति स्वाधीनता प्रदान की गई है? संविधान के अनुसार किस अनुच्छेद के तहत जीवन की सुरक्षा को व्यक्ति स्वतंत्र स्वाधीनता प्रदान की गई है? अनुच्छेद 18, 21, 24, 22। कमेंट करें साथियों। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा बी, अनुच्छेद 21। क्लियर? जिनका भी answer friends option number B आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका, अनुच्छेद 21, आर्टिकल 21। चलिए अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान को कितनी भाषाओं को, भारतीय संविधान के कितनी भाषाओं को कार्यालयी यानी कि ऑफिशियल भाषा का दर्जा दिया गया है? तो कितनी भाषाओं को ऑफिशियल भाषा का दर्जा मिला हुआ है संविधान के, बताइए।
तो संविधान की कुल जो है 22 भाषाओं को कार्यालय यानी कि ऑफिशियल भाषाओं का दर्जा दिया गया है, ये भी आपको याद रखना है, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहने वाला है। चलिए अगला प्रश्न है, ओबीसी के वर्ग में क्रीमी लेयर की पहचान करने के लिए, ध्यान से पढ़िएगा, क्रीमी लेयर की पहचान करने के लिए नियुक्ति समिति का नाम क्या था जिसने उन्नीस सौ तिरानवे में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की और उसे स्वीकार कर लिया गया था? बहुत अच्छा प्रश्न है, देखते कौन बता पाएगा। ऑप्शन हैं आपके बलवंत राय मेहता समिति, स्वर्ण सिंह समिति, अशोक मेहता समिति या रामनंदन समिति। कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा डी, रामनंदन समिति। क्लियर? जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर हमारा डी आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अगला प्रश्न, राज्यसभा के प्रथम सभापति कौन थे? Very easy question, S Radhakrishnan. चलिए आगे बढ़िए। अगला प्रश्न है, निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा किस वर्ष से किस वर्ष तक के बच्चों के लिए है? तो निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा जो है किस वर्ष से किस वर्ष तक के बच्चों के लिए है? पाँच से चौदह, आठ से बारह, दस से चार से दस या छः से चौदह वर्ष। कमेंट करें साथियों। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा डी, छः से दस वर्ष तक के बच्चों के लिए ये है। क्लियर? चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अब अगला प्रश्न आपके सामने है कि उच्च सरकारी पदों पर आसीन व्यक्तियों द्वारा किए जा रहे भ्रष्टाचार की शिकायतें सुनने एवं उस पर कार्यवाही करने हेतु किस पद का सृजन किया गया है? चलिए बताइए। देखिए, उच्च सरकारी पदों पर आसीन व्यक्तियों द्वारा किए जा रहे भ्रष्टाचार की शिकायतें सुनने और उस पर कार्रवाई करने के लिए जो है लोकपाल पद का सृजन किया गया है। याद रखिएगा, जिनका भी आंसर ऑप्शन बी आ रहा है, वेरी गुड। चलिए अगला प्रश्न है, कौन सा राज्य आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए दस प्रतिशत आरक्षण कोटा लागू करने वाला पहला राज्य बन गया है? बताइए फ्रेंड्स, फटाफट से कमेंट करिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number A, Gujarat. Okay friends, option A. चलिए अगला प्रश्न है, भारतीय चुनाव आयोग का गठन कब हुआ था? वेरी गुड क्वेश्चन, बताइए भारतीय चुनाव आयोग का गठन कब हुआ? तो 25 जनवरी 1950। समझ में आ रहा है ना? जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन बी आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है। क्लास को शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्लास को शेयर करिए, बहुत अच्छे क्वेश्चन आपके लिए हम लेकर के आएंगे। ओके चलिए, हाँ आपका ये क्वेश्चन हो चुका है। अगला प्रश्न है कि उनहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे किससे संबंधित है? बताइए, उनहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम जो है उन्नीस सौ इक्यानवे किससे संबंधित है? तो ये दिल्ली को केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा, विधानसभा और सात सदस्यीय मंत्रिपरिषद से संबंधित है। ओके, ऑप्शन नंबर ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए अगला प्रश्न है, काशीराम द्वारा किस पार्टी की स्थापना उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में की गई? तो उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में किस पार्टी की स्थापना काशीराम द्वारा की गई थी? आप सबको पता है, बहुजन समाज पार्टी की, ठीक है, बसपा। चलिए अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में अनुच्छेद 21 ए किसके तहत जोड़ा गया था? बताइए। तो 21 ए जो है ये छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के तहत जोड़ा गया था। क्लियर, जिनका भी आंसर ऑप्शन सी आ रहा है, वेरी गुड। चलिए अगला प्रश्न, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने किस वर्ष मौलिक अधिकार को भारतीय संविधान का हृदय एवं आत्मा कहा था? बताइए। किस मौलिक अधिकार को भारतीय संविधान का हृदय और आत्मा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा कहा गया? बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, संवैधानिक उपचारों के अधिकार को। क्लियर, जिनका भी आंसर ऑप्शन डी आ रहा है, वेरी गुड। चलिए अगला प्रश्न, किस मंत्री के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाने की स्थिति में क्या होता है? सॉरी, किसी मंत्री के विरुद्ध अगर अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाए तो क्या होता है? बताइए। तो मंत्री परिषद से त्यागपत्र देना पड़ जाता है उसको। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न, संविधान के किस अनुसूची में राज्यपाल, राष्ट्रपति, भारत के मुख्य न्यायाधीश आदि के वेतन दिए गए हैं? तो वेतन का जो उल्लेख है संविधान की किस अनुसूची में है? बताइए। अनुसूची दो में है ये, ठीक है, दूसरी अनुसूची में। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, संविधान के पुनर्गठन के फलस्वरूप, ध्यान से पढ़िए कि संविधान के पुनर्गठन के फलस्वरूप उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी तक संविधान सभा में सदस्यों की संख्या कितनी रह गई है? दो सौ नब्बे, दो सौ बाईस, दो सौ निन्यानवे, तीन सौ दो। तो ये रह गई है दो सौ बाईस, दो सौ निन्यानवे, टू डबल नाइन। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न, संविधान का दूसरा वाचन कब हुआ था? बताइए फ्रेंड्स, संविधान का दूसरा वाचन कब हुआ? आपके ऑप्शन है पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी से पांच अक्टूबर उन्नीस सौ पचास। नेक्स्ट ऑप्शन बारह अक्टूबर उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी से सत्रह नवंबर उन्नीस सौ उनचास, पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी से सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी, या दस नवंबर उन्नीस सौ अड़तालीस से बाईस नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी। बताइए। तो ये हुआ था पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी से सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी। क्लियर। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, भारत के संविधान सभा का, का गठन किस वर्ष के किस योजनाओं के प्रस्ताव के अनुसार किया गया था? तो संविधान सभा का जो गठन है ये कैबिनेट मिशन योजना के प्रस्तावों के अनुसार किया गया था। याद रखना है, अच्छा क्वेश्चन है, ऑप्शन बी। चलिए अगला प्रश्न है, संविधान के किस संशोधन द्वारा मौलिक अधिकारों की संख्या घटा दी गई? चवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। चलिए अगला प्रश्न है, ब्रिटिश संसद के लिए चुने जाने वाले प्रथम भारतीय थे। तो ब्रिटिश संसद के लिए चुने जाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? दादा भाई नौरोजी। और इन्होंने ही सबसे पहले राष्ट्रीय आय का आकलन किया था, अपमान का सिद्धांत दिया था, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए <coughs> तो फ्रेंड्स आज की इस क्लास में हमारा इतना ही। आशा करेंगे आप सबको क्लास काफ़ी अच्छी लगी होगी। सब लोग क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आपका फ्रेंड शिवम कुमार मिलता हूं आपसे आपकी नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए take care friends, bye bye.